नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका फिर से एक धमाकेदार वीडियो में। दोस्तों आज Shabnam की आखिरी इच्छा है, दो उसने सबसे महत्वपूर्ण इच्छा जताई गई थी जेल प्रशासन को, और जेल प्रशासन अगर ये दो इच्छाएं मान जाता है तो आपको जान करके हैरानी होगी, अगर दूसरी इच्छा मानता है तो उससे एक की जान भी जा सकती है। ये आपको इस वीडियो में जानने को मिलने वाला है कि Shabnam जाते जाते एक की जान क्यों लेना चाहती है, वो अपनी दोनों इच्छा क्यों पूरी करनी चाहती है। तो जो लोग हमारे चैनल पे पहली बार आए हैं उनको कंटेंट्स अगर पसंद आ रहे हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करके रखें, नोटिफिकेशन की घंटी बजा करके रखें ताकि आने वाला वीडियो सबसे पहले आप लोगों तक पहुंच सके। दोस्तों Shabnam केस में जो अभी का माहौल है, अभी का माहौल है कि न जाने कब Shabnam का डेथ वारंट इशू हो जाए, कब Shabnam की इच्छाएं को पूरी करने की कोशिश की जाए जेल प्रशासन की तरफ से। मैं बता दूं आपको कि ये ज़रूरी नहीं होता है कि जिसको फांसी दिया जाता है वो अपनी इच्छाएं अगर बताएं तो वो इस इच्छा पूरी ही होंगी, क्योंकि जेल प्रशासन देखता है कि वो इच्छा पूरी करने के लिए संभव है या नहीं है। ऐसा भी हो सकता है कि जिसको फांसी दिया जाए और उसकी आखिरी इच्छा रही कि मुझे छोड़ दो या मुझे एक साल तक मुझे दुनिया घुमाओ, तो इससे क्या होता है, मतलब लोगों की इच्छाएं जो है वो कभी नहीं चाहती कि वो मरे, वो चाहती है हमेशा आज़ाद रहे, तो तरह तरह की बहाना खोजती रहती है आखिरी समय में। लेकिन ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। हम लोगों ने फिल्मों में देखते हैं कि जो मरने वाला रहता है उसको जो भी इच्छाएं बोली जाती है उसको पूरी पूरी कर दिया जाता है, लेकिन ऐसा यथार्थ संभव नहीं होता। एक्चुअल जीवन में ऐसा संभव नहीं होता है कि जो भी इच्छाएं जिनको फांसी पे लटकाया जाता है वो अगर प्रकट करे तो उसकी पूरी ही होगी, ऐसा संभव नहीं है। वो केवल ही इसी रूप में संभव होगी जिसमें संविधान अगर उसकी अनुमति देता है, अगर मानता है जेल प्रशासन कि हाँ इसकी जो इच्छाएं हैं वो पूरी कर सकते हैं, ऐसा संभव हो तो ही किया जाता है, अन्यथा नहीं किया जाएगा। तो इस केस में Shabnam की जो दो इच्छाएं हैं, वो सबसे पहली इच्छाएं बता दूं आपको, ये था, आप लोगों ने अगर नहीं देखा होगा पिछला वीडियो तो मैंने बताया हो बताया था कि पहली इच्छाएं जो थी वो ताज से रिलेटेड थी कि ताज को कभी भी बावनखेड़ी नहीं भेजा जाए, कि उसको जब तक Shabnam जिंदा है, मरने के बाद तो पता नहीं, लेकिन जब तक Shabnam जिंदा है तब तक बावनखेड़ी ताज ना पहुंचे। ये एक सबसे बड़ी इच्छा थी जो कि पूरी नहीं हुई। एक बार Shabnam जो है, एक बार जो ताज जो है वो जा चुका है बावनखेड़ी। दूसरी जो महत्वपूर्ण इच्छा है जिससे एक जान भी जा सकता है, वो भी ताज से रिलेटेड है कि ऐसा कहा गया ताज के तरफ, Shabnam के तरफ से कि कभी भी ताज जो है वो Shabnam से मिलने ना आए। जी हाँ, ये एक सबसे मतलब कठिन इच्छा जो है एक बच्चे के लिए एक माँ को जुदा करना। तो इस इच्छा में ताज ने भी कहा था, जब सुना उसने अपनी माँ के मुख से, तो उसने कहा था कि माँ ये चाहती है कि वो कभी जो उसको मिलने नहीं दिया जा रहा है अपनी माँ की इच्छा के अनुसार। कारण एक ही था कि उसका बेटा कभी भी दुखी ना हो, इस वजह से। तो ये दोनों इच्छाएं जो थी वो बहुत ही अलग, बहुत ही महत्वपूर्ण थी। तो दोस्तों ये दोनों इच्छाएं देखते हैं कि क्या होता है। एक तो इच्छा पूरी नहीं हुई और दूसरी इच्छा की बात है। तो देखते हैं आने वाले समय में क्या होता है। जो भी होगा पूरी जानकारी आपको हमारे वीडियो के माध्यम से सबसे पहले आप लोगों तक पहुंचेगा। तो दोस्तों फिलहाल अभी के लिए इतना ही, मिलते हैं एक नई वीडियो में एक नई अपडेट के साथ। तब तक के लिए आप खुश रहिए, सुरक्षित रहिए। जय हिंद।